तो दोस्तों मैं छत पर आया था और हमने देखा हाँ कि हमारी मुर्गु है خुल कुड़कं तो भी इसका हम इंड़पर बेठाने का इंतिजाम करतें तो चलिए करते हैं जल्दी से इसका इंड़पर बिठातें इसको तो चलिए असलाम अलिएमकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब ठीक है तो दोस्तों आपने देख लिया होगा हमारी मुर्गी हो गई है कुड़क और इसको किया पर यह देखिए और हमने इसका समान लिया है इसको अंड़े बिठाने के लिए बुस है और यह ट्रे जिस तरह कि हमने पहले लूम का इस रूम का टेम्परेचर भी नॉर्मल है क्योंकि अभी अब सर्दी स्टार्ट हो जाएंगी तो रूम नॉर्मल टेम्परेचर में रहे गा और इन्शाल्ला इंशाल्ला अंडों में से बच्चे निकलेंगे और यह लिए हमारे अंडे यह हमारे पास 4,48,12 यह कम स जाद यह हम ने संवह और आप इसक अंदर बुस्स दालेंगे तो इस इंदर हम दॉश्ञ दाल रहे हैं और कि में विस बुस्स दाल रहा हूं कि पिछली वारामने भुस्स दाला था और इस नहीं भी भुष दाल रहा हूं कि ौक तो दोस्तों मैंने इंडे रख दिए इसके अंदर और मुर्गी हमारी इधर है अब इसको हम इसकोने में रखेंगे तो पहले इसको हम ट्रे को इसकोने में रख देते हैं तो प्रे को हमने यहां रख दिया आप देखते हैं मुर्गी इनके उपर बैठती है यह नहीं तो दोस्तों मुर्गी को इसको पर रख रहे हैं देखते हैं इसको पर बैठेगी यह नहीं बैठेगी बस यह बैठ जाया हमारी मुर्गी तो दोस्तों हमारी मुर्गी ने अंडो को कर लिया है पूरी तरह से कवर पंदरा के पंदरा अपनी नीचे अच्छे से कवर कर लियें और अब नोट कर लेते हैं तारीक तो आज डेट है 29 तारीक है आज तो 29 तारीक और अब से 21 दिन बाद इंशाल्ला इंशाल्ला अल्ला मैं चाहा तो पंदरा के पंदरा अंडों के अंदर से बच्चे हैज जाएंगे चूजे और 10 दिन वाद मैं आपको दिखाऊंगा कैंडलिंग भी करके तो उम्मीद है आपको वीडियो मेरी पसंद आई होगी पसंद आई तो लाइक कर दे चैनल पर जितने भी नए सस्क्राइब कर दे मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए मुझे इजाद दीज और माशालला हमारी मरी एकदम सही कवर होके बैठी भी है